नमस्कार दोस्तों गुर को चीनी के मुकाबले ज़्यादा गुनकारी माना जाता है गुर को हम अपनी डाइट में कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे गुर को रात में सोने से पहले खाली पेट गुर, चना और गुर पानी के रूप में आदी गुर को सेहत के लिए बहुत फाइदे मंद माना जाता है गुर को नेचुरल शुगर के तौर पर भी देखा जाता है गुर खाने से पाचन को बहतर रखा जा सकता है गुर में केलशियम, फॉसफोरस, मेगनीशियम, पोटेशियम, फोलिक एसिड और आइरन जैसे पोशक तत्व पाए जाते है जो शरीर को कई समस्याओं से बचाने का काम कर सकते है इसके अलावा गुर में कैलशियम और मेगनीशियम के गुर्ण पाए जाते है जो हड़ियों को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं इतना ही नहीं गुर्ण को वजन घटाने की डाइट में भी शामिल कर सकते हैं गुर्ण वाली चाय के सेवन से वजन को आसानी से कम किया जा सकता है गुर्ण को डाइट में शामिल कर बड़े हुए वजन को कम कर सकते हैं गुर्ण में नेचुरल शुगर पाया जाता है अगर आप वजन को कम करना चाहते हैं तो रोजाना गुरवाले पानी का सेवन करें नमबर दो हड़ियों हड़ियों को मजबूत बनाने के लिए आप रात को सोते समय एक गिलास गर्म दूद के साथ गुर का सेवन करें ये हड़ियों को कमजोर होने से बचाने में मदद कर सकता है मौसम में बदलाव होने से सर्दी खांसी होना आम समस्या है अगर आपको सर्दी खांसी की शिकायत है तो आप गुर वाली चाय या गुर को गर्म पानी के साथ सेवन कर सकते है नमबर 4, मुहासों गुर रक्त से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर कर त्वचा की सफाई में मदद कर सकता है मुहासों की समस्या से परेशान है तो गुर का सेवन करें गुर खाने से मुहासों की समस्या में आराम मिल सकता है और स्किन को चमकदार भी बनाया जा सकता है जो जाना गुर्खाना फाइदे मंद हो सकता है